हिमाचल प्रदेश सरकार में मंत्री विक्रम सिंह ने धर्मशाला में पत्रकार वार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि 27 दिसंबर को प्रदेश सरकार के तीन साल पूरे होने जा रहे हैं और बड़े हर्ष की बात है कि विपरीत परिस्थितियों में भी हिमाचल के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सही कार्य किया है, जिसमें हर वर्ग को लाभ दिलाना सरकार की प्राथमिकता रही और सरकार ने कोरोना काल में बढ़िया कार्य किया है। शिक्षा के क्षेत्र में हिमाचल आगे ही रहा है। वहीं दूसरी ओर सपक्ष पर हमला करते हुए मंत्री विक्रम सिंह ने कहा कि कांग्रेस को हिमाचल का विकास रास नहीं आ रहा। कांग्रेस सिर्फ और सिर्फ अपने वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। आज कांग्रेस ने एक नहीं बल्कि नौ लोग मुख्यमंत्री की होड़ में हैं। ऐसे में कांग्रेस अपने अस्तित्व को बचाने में लगी है और प्रदेश में सिर्फ भाजपा की सरकार के खिलाफ बेतुकी बयानबाजी कर रही है। मंत्री ने कहा कि 27 दिसंबर को शिमला में सेमी वर्चुअल कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें सभी विधानसभाओं में अलग अलग जगहों पर जगत प्रकाश नड्डा और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। उसके बाद प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर भी जनता को संबोधित करेंगे।
हिमाचल प्रदेश की सरकार को तीन वर्ष पूरे होने जा रहे हैं। कल आ, हमारे तीन वर्ष पूरे होंगे। इस संदर्भ में हमारा तीन वर्षों का जो लेखा जोखा है उसके बारे में चर्चा करने के लिए आज मैं धर्मशाला में आया हूँ और मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि श्री जयराम ठाकुर जी की सरकार ने पिछले तीन वर्षों में विपरीत परिस्थितियों के होते हुए भी बहुत ही अच्छा काम किया है। किसी भी क्षेत्र की हम बात करें, हर क्षेत्र में हम आगे बढ़े हैं। अंतिम व्यक्ति की चिंता की गई है, महिलाओं की सशक्तिकरण की बात की गई है और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे अच्छे हों, हमें हेल्थ जो है वो अच्छी मिले, इन सारी चीज़ों के बारे में पिछले तीन वर्षों में बहुत ही महत्वपूर्ण काम हुआ है। मैं इंडस्ट्री विभाग मेरे पास है, परिवहन विभाग मेरे पास है, उसके बारे में भी यहाँ पर हमने चर्चा की है, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट विभाग के बारे में भी चर्चा की है कि श्री जयराम ठाकुर सरकार ने, क्योंकि सबसे ज्वलंत मुद्दा अगर आप कहीं भी जाते हैं तो नौजवान मित्रों को रोजगार के साथ जुड़ा हुआ है, तो एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना के माध्यम से यहाँ के नौजवानों को उनके पैरों पे खड़ा किया जाए, एक बहुत अच्छा रिस्पांस पिछले तीन सालों में मिला है। इसी तरीके से न्यू एजुकेशन पॉलिसी का जो है वो उसकी अनाउंसमेंट की गई। हमारे यहाँ पर ग्लोबल इन्वेस्टर मीट, हम जिस प्रकार की टोपोग्राफी में रहते हैं वहाँ पे विपरीत परिस्थितियों के होते हुए भी श्री जयराम ठाकुर जी ने ये सोचा कि यहाँ पर ग्लोबल इन्वेस्टर मीट होना चाहिए और उस ग्लोबल इन्वेस्टर मीट के माध्यम से लगभग तिरानवे हज़ार करोड़ रुपए के एमओयू साइन किए और फर्स्ट ग्राउंड ब्रेकिंग जो आज से एक वर्ष पहले हुई उसमें लगभग चौदह हज़ार करोड़ के करीब जो है वो ग्राउंड ब्रेकिंग हुई। दूसरी ग्राउंड ब्रेकिंग के लिए हम लोग तैयार बैठे हैं, लेकिन कोरोना के कारण से हम इस पर ये जो दूसरी ग्राउंड ब्रेकिंग है उसमें देरी हुई है, लेकिन निश्चित तौर से मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में हम उसको भी पूरा करेंगे।
विपक्ष का काम है कि विपक्ष की भूमिका निभाए, लेकिन दुर्भाग्यवश बात यहाँ ये है कि जो विपक्ष के लोग हैं वो केवल और केवल अपनी पार्टी में मैं आगे कैसे बढ़ूं, मेरी पार्टी में मुझे लोग मुख्यमंत्री कैसे माने। एक ही पार्टी के अंदर आठ आठ नौ नौ मुख्यमंत्री हैं, उन लोगों को अपनी इन सारी इस प्रतिस्पर्धा से समय नहीं मिल रहा है, जबकि उनको यहाँ पे विपक्ष की भूमिका अच्छे तरीके से निभानी चाहिए थी, जिसमें वो फेल हुए हैं। इसलिए वो केवल अपनी लड़ाई में लगे हैं। उनको तो ये मालूम ही नहीं कि प्रदेश में हो क्या रहा है, कोरोना काल में किस प्रकार से श्री जयराम ठाकुर की सरकार ने महत्वपूर्ण काम किया है। केवल अपनी लड़ाई के कारण से प्रदेश के मुद्दे उनके लिए मुद्दे नहीं हैं, वो केवल अपने वर्चस्व की लड़ाई लड़ रहे हैं।